सर्दी का मौसम तो सेहत के लिहाज से काफ़ी अच्छा माना जाता है, लेकिन इस मौसम में कई लोगों को ठंड बहुत अधिक लगती है। जी हाँ, मैं भी उन्हीं में से एक हूँ। ठंड से बचने के लिए हम खूब सारे कपड़े पहन लेते हैं और फिर हमें परेशानी भी होती है। आज मैं आपको बताने जा रही हूँ कुछ ऐसे छोटे छोटे उपाय जिन्हें करने से हमें ठंड कम लगेगी, हम स्वस्थ रहेंगे और हमें ज़्यादा कपड़े भी नहीं पहनने होंगे। यह मैं आपको याद दिला दूं, ऐसी और वीडियोस अगर आप देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन दबाना ना भूलें। और हाँ, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आप ठंड से बचने के लिए कौन-कौन से उपाय करते हैं। पहला उपाय है, बिस्तर छोड़ने से पहले करें व्यायाम। जैसे ही आप बिस्तर से उठते हैं अपने शरीर को तानिए और ढीला छोड़िए, फिर से तानिए और ढीला छोड़िए। चार पांच बार इस क्रिया को दोहराए। ऐसा करने से शरीर में गर्मी के तापक्रम में वृद्धि होगी। यदि आपके पास समय है तो एक ही स्थान पर खड़े होकर कुछ देर जॉगिंग कर लीजिए। ऐसा करने से भी शरीर की सर्दी दूर हो जाएगी और आपको अभी कपड़े नहीं पहनने पड़ेंगे। दूसरा उपाय, पेट भर खाए। इन दिनों भूख अधिक लगती है और भूखे पेट सर्दी अधिक लगती है। सुबह पौष्टिक नाश्ता भरपूर कीजिए। खाने में ऊर्जा प्रदान करने वाला भोजन कीजिए। इसमें प्रोटीन, पनीर, दूध, अनाज, आलू, ताजे फल और हरी सब्जियों का सेवन कीजिए। गर्मा गर्म सूप भी सर्दी भगाने में बड़ा लाभकारी है। तीसरा उपाय, पैदल चलिए। यदि आप कामकाजी हैं, वो ऑफिस आपके घर से ज़्यादा दूर नहीं है तो हो सके तो आप पैदल ही जाइए। इससे रक्त संचार बढ़ेगा, जो सर्दी को कम करेगा। इस मौसम में लिफ्ट का प्रयोग कम से कम कीजिए। दिन में दो चार बार सीढ़ियां अवश्य चढ़िए। इससे शरीर का व्यायाम भी होगा और गर्मी भी आएगी। चौथा उपाय, मसाज करें। ठंड के मौसम में ऑयल से मसाज करना काफी लाभदायक होता है और शरीर में गर्मी रहती है। इसलिए नहाने से पहले अपने शरीर की मसाज अपने पसंदीदा तेल से कीजिए। इससे आपका शरीर गर्म रहेगा और आप फिट रहेंगे। उपाय नंबर पाँच, जुराबे और कैप पहने। अगर आप पैरों में जुराब नहीं पहनते तो इससे आपको ज़्यादा ठंड लगेगी। इसलिए ठंड से बचना चाहते हैं तो हमेशा टोपी पहने जिससे सिर ढका रहे और पैरों में जुराबे पहन कर रखें। पैरों और सिर में सबसे ज़्यादा सर्दी लगने का खतरा होता है।